वेलकम स्टूजंस इंजेटेक फेमिली के अंदर आप सभी का फिर से स्वागत है और मैं राहूल और आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगी जेमिन 2019 की जो एक्जाम्स होने वाला जो आपका फर्स सेशन होगा मतलब जो जनवरी सेशन आपका होने वाला है उसकी डेट में इसके बारे में information आपको मिल जाएगी देखने के लिए तो मैं वहीं सी यह information आप सभी के लिए लेकर आप सभी के साथ share करना मेरे को लगा कि आपको share करनी चाहिए अगर आपको किसी तरिके के doubts है तो please मुझे comment करके जुरूर बताना मैं आपके doubts के लिए कुछ ना कुछ solution जुरूर निकालूँगा और जहां बात करें अगर आपको मेरे वीडियो को like करना तो बनता है तो अब बरते हैं हमारे सबसे पहले topics के बरे में और इसे पहले में थोड़े सब बात करना चाहूंगा आपके जो जो एडवांस का एक्जाम से वो conduct नहीं करवाएगा IIT के एक्जाम को मतलब आपका जो BTEC है उसके अंदर वो नहीं देगा है आपका admission जेएडवांस के बेस पर जो भी होगा जेए इनके बेस पर होगा तो अभी उसके लिए थोड़ा स्यानत हो जाएए अभी उसके बारे में आपको fix होने की जूरत नहीं है बस मैं आप सभी के लिए एक information है काफी students बहुत जादा hyper oriented चीज के लिए तो मैं इसलिए आपको थोड़ा सा information दे रहा हूं बस आपको इतना ध्यान रखना है कि भी जो जेए advance का exam है वो आपको 21 अगस्त को पता चल जाएगा उसकी जो meeting होने वाली है उसके अंदर पता चल जाएगा अभी तक ये सिरफ एक तरीके से आप कह सकते हैं ये प्रपोजल था कि भी हाँ ये प्रपोजल आ रहा है ये इस तरीके से प्रपोजल को अब depend ये तो नहीं है कि भी प्रपोजल हमारा accept होगा ये cancel भी हो सकता है और कुछ इसके अंदर और भी बदलावों हो सकते हैं तो अभी थोड़ा वेट कीजिए 21 अगस्त का वेट कीजिए आपको information मिल जाएगी मेरे तरब से भी आप मेरे चैनल को अगर subscribe करेंगे और notification bell को जरूर दबाएगे तो आपक अगस्त का एक्जाम कनेक्ट कर आए जही में 2019 का और जो हमारा January और April में कंड़क्ट होगा और वो जो होगा वो online mode आगा offline mode नहीं होने वाला है जहां इसके अंदर आपको जो January का जो सेशन होने जनवरी और April का जो भी सेशन है तो पहले January का सेशन होगा तो इसके अंदर जो स प्रफेसन होगा उसके अंदर जो आपको candidate को sitting होगी एट sitting होगी और वो कहां से कब से कब तक होगी मतलब 6 से 20 जनवरी को आपकी इसके अंदर sitting होगी मतलब आपके exam होगी 6 तारिक से लेके 20 तारिक के बीच में और जहां इसके अंदर आपको aid sitting होगी जहां student की अलग अलग students के अलफाबेटली यह जो select करेंगे उसके इसाफ से उनको जो लो लंबर मिलने वाला है उसके अंदर उनको mention हो जाएगा उनका exam कहा होगा और किस तारिक होगा तो सारी information आपको अपने लो लंबर के अ हमारा जो आपके application forms है वो एक स्टमबर से start हो जाएंगे क्योंकि NTA जब यह information आ यह ती उस ताइम उन्होंने बता दिया कि आपके जो forms है वो एक स्टमबर से field होने start हो जाएंगे और जो इसके last date रहेगी वो 30 स्टमबर रहने वाली है जहां इसके results will be आपको declared हो जाएंगे NIT, IIIT और CFTIs के लिए ही based है जो हमारा JMAN 2019 के जो scores होंगे उसके base पे आपको इनके अंदर qualify होंगे और जाएंगे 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 अब बात करते हैं थोड़सम आपको थोड़सम दुबारा से overview दे देता हूं कौन-कौन से आपके dates है तो यह आपे सबसे इप important dates के बारें बात करें आपको मोग टेस्ट के लिए आपको उपलब दोचकी है information information नहीं आपको जो इसकी सेवा है वो आपको मिल चुकी है अगर आपको अपने states के अंदर पता कीजिए भी किस कहां पे इसके लिए हमें मोग टेस्ट हम दे सकते हैं आपको पता चल जाएग अ के exam का जो computer-based exam होने वाला है उसके अंदर आपको किस तरीके का pattern देखने को मिलेगा हो और क्या आपको display पे दिखेगा और किस तरीके से आपको exams को attempt करना है तो यह बहुत ही important बात है आपको यह जुरू try करना चाहिए अगर आपने नहीं try किया तो आपको थोड़ी problem हो सकती ह exam के time okay और जहां यहां पर बात करते हैं issue of application form मैंने बताती है एक स्टंबर 2018 को इसकी हमारी date आजाएगी और जो इसकी last date रहेगी वो 30 स्टंबर 2018 रहेगी और जहां आपकी 8 seating होने वाली है 6 से लेके 20 January 2019 के बीच वीच में आपके exams हो जाएंगे और जाए इनों नहीं का I will be total 8 seating well we candidate have to flexibility to pick up one of the them ठीक जहां आपका result declared हो जाएगा 1st week of February 2019 के अंदर आपका result declared हो जाएगा जो आपके questions आपने click करके हैंगे उसके लिए एक Omar City answer की मान लीजिए वो आपको मिल जाएगी अगर आपके किसी तरीके के errors आजाते हैं फोम बढ़ने के time तो वो भी change करने का option वो भी आपको इसके बीच में ही मिल जाएगा तो यह सारे information आपको मैं जो at a time पर जो fix होगी तो उस time में आपको बता दूँगा फिलाल यही fix है कि आपके जो exams होने वाले हैं एक सकीन जो आपके exam सोने वाले हैं वो आपके जो form feel हो जाएंगे एक स्टमबर से और जो last date रहेगी वो 30 स्टमबर होगी और आपके exam होगे 6-20 January को तो आप अपने exams की preparation start कर लीजिए अगर आपक books के लिए कोई confusion है तो उसका link मैं आपको यहाँ पर दे दूगा तो यहाँ पर जाके आप वो books पढ़ सकते हैं मैंने उनके बारे में एक video बनाई है पूरी detail के अंदर उसका link आपको description में मिल जाएगा और यहाँ पर भी मिल जाएगा यहाँ पर जाने के बाद आपको उस video को आने वाला जहां exam will be now no longer available offline mode नहीं होने वाला है शिर्फ आपका जो exams होगा वो online mode ही होगा वोगे जो exams होने वाला आपका online mode ही होगा इन अनदर की development the frequency of the exams has been increased from once of the device in a year the exam will be conduct in January and April यह बाते तो आपको पता सली गिया बाकी 8 seatings होने वाला है यह सारी बाते थी बस माँ आप सभी के साथ share करने वाला था अगर आपको कोई problem है या किसी तरीके का आपको doubt से तो please मुझे comment करके जुरूर बताना मैं इसी तरीके के आपके लिए information भी जुरूर प्रवाइड कराता रहूँगा और जितना होसके है उतना मेरी वीडियो को like, share और comment जुरूर करना और होसके है तो please मेरे चैनल को subscribe कर लेना आपका जो जही में advance की information प्रवाइड होने वाली है 21 अगस्त 2018 को तो उसकी information मैं आपको जल्दी upload कर दू अगर आपको कोई information चाहिए तो please मुझे comment जरूर करना तो thank you students